Hello Friends, कैसे हैं आप सब लोग। मैं प्रदीप हमारे एपटेक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, आज हम बात करने वाले हैं e shram card yojana के बारे में। e shram card आप कैसे बनवा सकते हैं, e shram card yojana क्या है, इन टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे कि e shram yojna kya hai, e shram card kya hai और eshram का कार्ड बनवाने के बाद आपको क्या क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं, e shram card आप कैसे बनवा सकते हैं, e shram card बनवाने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी और e shram card कौन कौन बनवा सकता है, कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, कौन कौन बनवा सकता है। तो दोस्तों, इन्हीं टॉपिक के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों, वीडियो को आपको अंत तक देखना है। तो सबसे पहले पॉइंट पे हम बात कर लेते हैं, e shram yojna kya hai. e shram yojna दोस्तों, ये भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट विभाग के द्वारा स्टार्ट की गई एक योजना है। 26 अगस्त 2021 को ये योजना स्टार्ट की गई थी। इस योजना का जो मेन जो पर्पज़ है वो यही है कि भारत के जितने भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के जो लोग हैं उनका एक डाटाबेस तैयार करना है, जो वर्कर हैं उनका एक डाटाबेस तैयार करना है कि कितने लोग हमारे भारत में अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं। तो इससे पहले आपको आगे बढ़े, इससे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में कौन से लोग आते हैं और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में कौन-कौन से लोग आते हैं। तो दोस्तों, ऑर्गेनाइज सेक्टर में वही लोग आते हैं जिनका पीएफ कटता है, ईएसआई कटता है, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब पे हो चाहे प्राइवेट जॉब पे हो। और, और तीसरा वो बंदे आते हैं जिनका बिजनेस है और जो टैक्स पे करते हैं, आईटीआर भरते हैं, वो लोग इसमें ऑर्गेनाइज सेक्टर में आते हैं। अगर अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करता हूं तो जितने भी बाकी लोग बच गए हैं वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आते हैं। जैसे कि कोई किसी की बाइक की दुकान है, बाइक ठीक करने की दुकान है, कोई किसी का परचूने का दुकान खोल रखी है किसी ने, किसी ने भट्ठे पे काम करता है, कोई कारपेंटर करता है, कोई नाई का काम करता है, ठीक है। तो ये सब जो दोस्त, ये जो लोग हैं, ये सब अनऑर्गेनाइज सेक्टर में आते हैं। तो दोस्तों, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी है? दूसरा पॉइंट क्या है कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी है, इसकी e shram card की जो योजना है इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी है। तो दोस्तों, गवर्नमेंट अगर गवर्नमेंट अभी जैसे कोरोना आया था तो कोरोना में अगर गवर्नमेंट चाहती थी कि डायरेक्ट लोगों तक जो गरीब लोग हैं जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हैं उनको डायरेक्ट फ़ायदा पहुंचाना चाहती थी, बट पहुंचा नहीं पाई क्योंकि उनके खाते में उनके खाते गवर्नमेंट के पास नहीं है। तो इससे क्या है, इसमें क्या है, आपका जो कार्ड बनेगा उसमें आपका खाता भी लिंक हो जाएगा और लिंक होने के बाद क्या है, आपको डायरेक्ट गवर्नमेंट फ़ायदा पहुंचा सकती है।
आपको डायरेक्ट फ़ायदा पहुंचा सकती है। तो दोस्तों ये जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में जितने भी लोग हैं, ये टोटल जो इनकी जनसंख्या है, इनकी 38 करोड़ के लगभग भारत में जो लोग हैं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं, जिनका भारत सरकार के पास कोई डाटा नहीं है कि वो कितना कमाता है, कैसे कमाता है और कैसे कैसे अपने बच्चों को पालता है, ये ये कोई डाटा नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो लगभग 38 करोड़ लोग ऐसे हैं जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में इंडिया में काम करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि ये इस कार्ड को कौन-कौन बन, लोग बनवा सकते हैं। तो कौन-कौन बनवा सकते हैं ये मैंने बताया, जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं वो बनवा सकते हैं। और इसमें किसान भी आ जाता है, वो किसान आता है जो जिसके पास ज़मीन नहीं है और किसान का काम करता है, वो किसान भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ही आता है। इस, इसके लिए क्या कंडीशन है, कौन-कौन बनवा सकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपकी एज है ना 16 से उनसठ साल के बीच में होनी चाहिए और आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए। तीसरा आपके पास एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आपके आधार कार्ड से लिंक हो। चौथा आपके पास एक bank account number होना चाहिए जो आपको आधार कार्ड और मोबाइल नंबर से लिंक होना चाहिए, वही आपका बैंक अकाउंट होना चाहिए। तो दोस्तों ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। अब आप इसको कब कहाँ बनवा सकते हैं, कैसे बनवाएंगे, ये आपका जो e shram card है वो कैसे बनवाएंगे, अब उस पर बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको e shram card बनवाने के लिए सीएससी सेंटर में जाओ, आप आपका फ्री में e shram card बन जाएगा। वहाँ पे जाके ये जो डॉक्यूमेंट मैंने बताए हैं ये डॉक्यूमेंट आप ले जाओ वहाँ पे, वहाँ पे जाने के बाद आपका फ्री में e shram card आपका बन जाएगा। और दूसरा, आप मैंने अपने वीडियो का मैंने अगर आप खुद बनाना चाहते हैं अपने मोबाइल से तो आप अपने मोबाइल से भी e shram card बना सकते हैं। मैंने वीडियो का जो लिंक है वो अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, दे दिया है। वहाँ पे आप उस वीडियो को देख करके आप अपने जो e shram card है उसको आप बना खुद ही बना सकते हैं और को एडिट भी कर सकते हैं। मैंने सभी वीडियो का जो लिंक है वो अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप अपने मोबाइल से भी इसको बना सकते हैं। अब अगले टॉपिक पे बात कर लेते हैं कि बेनिफिट इसके जो e shram card yojana को आप बनवा, इसमें जो कार्ड आप बनवा लेते हैं इस योजना में, तो आपको बेनिफिट क्या-क्या होने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अभी क्या है, अभी गवर्नमेंट पैसे भी भेजने लगी है, बहुत से स्टेट में गवर्नमेंट ने हज़ार हज़ार रुपये आपके खाते में भेज भी दिए हैं, तो आपको डायरेक्ट फ़ायदा मिलने वाला है इस चीज़ का। दूसरा इसमें क्या है, इसमें अगर आप कार्ड ये बनवा लेते हैं तो आप जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना थी जिसमें दो लाख रुपए तक का बीमा होता था, तो वो आपको फ्री में मिल जाएगा। यहाँ पे आपका उसमें भी आपका दो लाख रुपए तक का बीमा, अगर आपने कार्ड बनवा लिया तो दो लाख रुपए तक का आपका बीमा हो जाएगा। अगर आपकी भगवान ना करे कि कहीं पे डेथ हो जाती है किसी की भी, और इस, ये कार्ड अगर बनवा रखा तो उसको दो लाख रुपए तक मिल जाएंगे। अगर परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाती है तो उसको एक लाख रुपए तक पैसे मिल जाएंगे। तो ये फ़ायदा भी आपको डायरेक्ट मिलेगा यहाँ पे इस योजना में कार्ड बनवाने से। और आपको आने वाले भविष्य में अगर सरकार को, कोई भी योजना चालू करती है, कोई भी बेनिफिट आपको देना चाहती है, तो डायरेक्ट आपको इस कार्ड के थ्रू दे दी, दे देगी। जब आप ये कार्ड बनवाओगे तो यहाँ पे क्या है, आपका यूएन नंबर भी बनेगा, वो यूएन नंबर आपके सभी उनसे डॉक्यूमेंट से लिंक होगा, लिंक होगा। और ये क्या है, जब भी आप ये कार्ड बनवाओगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आप कौन से सेक्टर में काम करते हैं, तो, तो उस सेक्टर के जो आप भरोगे, मान के चलो कि आपने कोई सिलाई का भर दिया कि मैंने सिलाई का काम करता हूँ मैं घर से ही, तो सिलाई के अगर फ्यूचर में सरकार की ऐसी कोई योजना आएगी कि सिलाई वाले लोगों को डायरेक्ट फ़ायदा पहुँचाए, कई बार क्या है मशीन भी मिलती है सिलाई करने की, तो वो आपको डायरेक्ट इस योजना में अगर आपका कार्ड है तो कार्ड के थ्रू आप डायरेक्ट इस योजना का फ़ायदा आपको मिलेगा। तो दोस्तों ये, ये ऐसे करके आप इस योजना का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये, ये है e shram जो कार्ड है, इसमें मैंने बताया आपको कि क्या ये योजना है, कौन-कौन लोग इसको बना सकते हैं, क्या-क्या एज लिमिट चाहिए, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिएंगे, क्या-क्या आपको बेनिफिट मिलने वाले हैं इससे। तो आपको ये वीडियो कैसे लगी है, अगर वीडियो को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसी के साथ धन्यवाद दोस्तों, thank you.